नमस्कार, मैं professor S V S S Narayana Raju YouTube channel में आप सबका मैं स्वागत करता हूँ। हम सब जानते हैं रीतिकालीन कवियों में खासकर बिहारी का स्थान बहुत महत्वपूर्ण स्थान माना जाता है, क्योंकि रीतिकालीन कवियों की बात सुनते ही या कहते ही हम ऐसा आमतौर पर कहते हैं कि अधिकांश श्रृंगार तो है ही, इसमें कोई दो राय नहीं है। लेकिन जहाँ श्रृंगार के साथ साथ और समाज के प्रति अपने उत्तरदायित्व के कारण समाज में प्रचलित अनेक जो अनीति या अनेक अंधविश्वास, बुरे रीति रिवाजों का खंडन के साथ साथ अधिकांशतः भक्ति से संबंधित दोहे भी हैं और नीति भी है और भक्ति भी है। यहाँ आज बिहारी से संबंधित एक दोहा का परिचय मैं देना चाहता हूँ। कोव कोरिक संग्रह, कोव लाख हजार, मो संपत्ति जदुपति सदा विपति बिदर बिदारन हार। यहाँ कोव कोरिक भी है, कुछ जगह कोव कोटिक भी लिखते हैं, दोनों सही हैं। और यहाँ इसका पहले शब्दार्थ देखेंगे। कोरिक या कोटिक मतलब करोड़ों, संग्रह जोड़ो, विदारन मतलब नाश करना। यहाँ कवि का आशय यह है कि पैसे से नहीं भगवान पर भरोसा रखना है, क्योंकि रुपयों पैसों का नहीं है। अगर हमारे लिए एकमात्र बिल्कुल अनश्वर नाशवान नहीं है वो संपत्ति है तो सिर्फ भगवान है। कवि यहाँ कहना चाहते हैं भले ही कोई भी करोड़ों और लाखों हजारों रुपयों को जोड़े, पर अपने जो वास्तविक धन है तो भगवान कृष्ण है, जो सदैव दुखों का नाश करने वाला। हम कहते हैं यहाँ रामचरितमानस में आरती आरती हर कहीं कहते हैं, मतलब भगवान किसको आरती दे रहे हैं? आरती हर मतलब हमारे सारे दुखों को, क्लेशों को, विघ्नों को, बाधाओं को, तकलीफों को नाश करने वाले परम सत्ता कौन है? भगवान श्रीमन नारायण। चाहे श्रीमन नारायण का होता है, राम भी कहें कृष्ण भी कहें, यहाँ कोई भी अर्थ में हम ले सकते हैं। सब सारे दुखों को नाश करने वाले भगवान राम है या कृष्ण है। Biharilal यहाँ कहते हैं, बिहारी जी कहते हैं औरों का तो केवल धन है, पर आपका परम धन है। परम धन वो कौन है? भगवान। जहाँ रुपयों की बल्ली ताह न काए, आपका परम धन सहायक होता है। क्योंकि अगर साधारण से जो रुपये, लाखों रुपये, तो कोई एक समय, एक क्षण में डाकू लोग आपको बंदूक दिखा के उठा भी सकते हैं या चोरी भी कर सकते हैं। कहीं अगर कुछ कोई ऐसे एक्सीडेंट हुआ तो उसमें नाश भी हो सकता है। लेकिन इसे चोर डाकुओं से भी भय नहीं। बड़ी सच्ची बात कही कि गेहूं के साथ भूसी तो मिल ही जाती है, फिर भक्त को धन की क्या जरूरत है? क्योंकि अगर भगवान भगवत भक्ति ही मिले तो और किसी की कोई जरूरत नहीं है। और यहाँ बिहारी का कहना देखिए, इस संसार में कोई करोड़ों रुपए कमा लेते हैं, कोई लाखों, कोई हजारों रुपए कमा लेते हैं, पर बिहारी कहते हैं कि मेरी दृष्टि में धन का कोई महत्व नहीं है, मेरी संपत्ति तो मात्र श्री कृष्ण ही है, जो हमेशा मेरी विपत्तियों को नष्ट कर देते हैं। मतलब सारे दुखों को, क्लेशों को, तकलीफों को, सबको दूर करने वाले एकमात्र भगवान श्रीमन नारायण श्री कृष्ण है। यहाँ देखिए, और यहाँ देखिए कवि का कहना है कि फिर पद के साथ मैं आपको समझाऊंगा। Kovu korik sangrahu कोव लाख हजार, मो संपत्ति जदुपति सदा विपत्ति बिदारनहार कहते हैं। क्योंकि जितना भी पैसे, कोई भी करोड़ों की संपत्ति का संग्रह करता है तो और कोई लाख या हजार, मतलब हजार या लाख या करोड़ कोई भी हो, परंतु मेरी संपत्ति तो सर्वदा सर्व हमेशा के लिए एक ही संपत्ति है, सदा सारे सारी विपत्तियों को नाश करने वाले जदुपति भगवान श्री कृष्ण हैं। इसलिए मुझे किसी और भौतिक संपत्ति की आवश्यकता नहीं है। और विशेषताओं में देखें तो कहते हैं कि इसमें चकानुप्रास एवं हेतु अलंकार है। और यहाँ इसमें कवि की भक्ति भावना और सबसे ज़्यादा संतोष वृत्ति एवं इष्ट देव के प्रति अगाध विश्वास का परिचयात्मक दोहा हम कह सकते हैं। और इसी के साथ साथ अनुप्रास अलंकार है और इसके साथ साथ रूपक भी है और व्यतिरेक अलंकार भी है। और क्यों व्यतिरेक है यह मैं आपको बता देता हूँ। और भगवान की भक्ति उत्पन्न होने पर व्यक्ति की समस्त लौकिक संपत्ति की इच्छाएं समाप्त हो जाती है। भगवान, भगवान की भक्ति चिरंतन संपत्ति है। और इसमें प्रथम जो पंक्ति में अक्रमत्व, अक्रमत्व दोष है। कैसे? कोटिक लाख हजार के स्थान पर क्या होने, सही क्रम क्या है? हजार लाख करोड़। ये तो मैं कवि के खिलाफ कहना नहीं है, तो ये दोष माना जाता है, लेकिन इसमें वास्तव में हजार लाख करोड़ होनी चाहिए, लेकिन उन्होंने करोड़ हज, लाख हजार कर दिया। ये तो इसके भी, इससे कोई बड़ी बात नहीं, तो हम विद्यार्थियों को समझाना है, इसीलिए मैं बताना चाहता हूँ। और इस पद का वास्तविक अर्थ और एक बार देखें, इसमें Biharilal साफ-साफ स्पष्ट शब्दों में ये कहना चाहते हैं कि वास्तव में संपत्ति हजारों लाखों करोड़ों ये कोई संपत्ति नहीं है। वास्तविक संपत्ति क्या है? समस्त क्लेशों को, दुखों को, तकलीफों को, बाधाओं को, विघ्नों को नाश करने वाले बिदारनहार, मतलब सारे विपत्तियों को नाश करने वाले श्री कृष्ण की परम bhakti ही सबसे बड़ी संपत्ति कहते हैं यहाँ Biharilal. बहुत बहुत धन्यवाद।